हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो में सम्पूर्ण ब्रह्मांड एवं हमारा सौरमंडल के से संबंधित प्रश्न जो है बताया जाएगा। वन लाइनर प्रश्न है जो सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। स्पीडी करंट है 2023 का क्वेश्चन नंबर जो है नेक्स्ट है, पृथ्वी को घेरने वाला आकाश है ब्रह्मांड जिसे कहते हैं। ब्रह्मांड का अध्ययन है कॉस्मोलॉजी। कॉस्मोलॉजी जो है ब्रह्मांड का अध्ययन किया जाता है। ब्रह्मांड में लगातार प्रसार की घटना बिग बैंग के कारण। ब्रह्मांड की उत्पत्ति में सर्वाधिक मान्य सिद्धांत है महाविस्फोटक सिद्धांत जिसे कहते हैं, ये सबसे मान्य है। बिग बैंग सिद्धांत का प्रतिपादन किया था बेल्जियम के जॉर्ज लेमेंटर अठारह सौ चौरानवे छियानवे में किया था। आधुनिक खगोल शास्त्र का जनक कहा जाता है कॉपरनिकस को कहा जाता है, पोलैंड के रहने वाले थे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, सूर्य सौरमंडल का केंद्र है। सूर्य जो है सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करता है कहा था। किसने कहा था? कॉपरनिकस ने कहा था। पृथ्वी ब्रह्मांड का केंद्र है और सूर्य इसकी परिक्रमा करता है कहा था। टालमी ने इसे बताया था। ग्रहों की गति के नियम का प्रतिपादन किया था जोहानसन केपलर, जर्मनी के रहने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, ब्रह्मांड का लगातार विस्तार हो रहा है एडविन हब्बल ने 1920 में बताया था। सौरमंडल का विकास 4.5 अरब वर्ष पूर्व में हुआ था। ब्रह्मांड का मौलिक कण है हिग्स बोसान। हिग्स बोसान का अन्य नाम है गॉड पार्टिकल जिसे कहते हैं। सर्न कहाँ स्थित है? जहाँ large hadron collider H C L H C machine द्वारा 2010 में हिग्स बोसान के निर्माण का प्रयास हुआ, जेनेवा में हुआ था। ब्रह्मांड की आयु 13 बिलियन वर्ष है। 13 बिलियन वर्ष है ब्रह्मांड की। ब्रह्मांड का व्यास कितना है? 108 प्रकाश वर्ष है। ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाता है अभिनव तारा या सुपरनोवा नाम से जाना जाता है। सुपरनोवा क्या है? मृत पर्याय तारे की विस्फोट अवस्था में, जो मृत अवस्था में हो जाते हैं तारे, उसे सुपरनोवा कहते हैं। एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी कहलाता है प्रकाश वर्ष कहते हैं। एक खगोलीय दूरी का सबसे बड़ा मात्रक है पारसेक है। दूरी का सबसे बड़ा मात्रक क्या है? पारसेक। एक पारसेक बराबर होता है तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष के बराबर होता है।
प्रकाश वर्ष मात्रक है दूरी का। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ दशमलव चार छः गुणे दस घाते बारह किलोमीटर या नौ दशमलव चार छः गुणे दस घाते पंद्रह मीटर होता है। आकाश गंगा गैलेक्सी जिसे कहते हैं, गैसों, बादलों, धूलकणों और अरबों तारों का समूह है आकाशगंगा। हमारी आकाशगंगा का रंग नाम क्या है? दुग्ध मेघला जिसे कहते हैं नाम। हमारा सौरमंडल या सूर्य जिस आकाशगंगा में स्थित है उसे कहा जाता है दुग्ध मेघला कहा जाता है। आकाशगंगा की आकृति होती है सर्पिलाकार। आकाशगंगा की सबसे नज़दीकी मंदाकिनी का नाम है देवयानी एंड्रोमेडा। आकाशगंगा मंदाकिनी को सर्वप्रथम देखा था, बृहस्पति ग्रह का खोज था, गैलीलियो ने देखा था। जब बृहस्पति बृहस्पति ग्रह को खोज कर रहे थे तभी दिखाई दिया था मंदाकिनी। नेबुला निहारिका जिसे कहते हैं, अंतरिक्ष में धूल और गैसों का एक विशाल बादल है, निहारिका जिसे कहते हैं। नंगी आंखों से देखने वाला नेबुला ओरियन है। पल्सर होते हैं तेजी से घूमने वाले न्यूट्रॉन तारे। ब्रह्मांड का प्रकाश स्तंभ कहलाता है पल्सर। तारों में ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय संलयन होता है। सौरमंडल एक दृष्टि में देख लीजिए। प्रश्न है सौरमंडल का मुखिया जो है सूर्य है। सौरमंडल का मुखिया जो है सूर्य होता है। सौरमंडल में ग्रहों की कुल संख्या आठ है। सबसे बड़ा एवं भारी ग्रह बृहस्पति है। देखिए इसमें दो प्रश्न बन रहे हैं। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। और भारी ग्रह जो है बृहस्पति है। दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौ, कौन सा है? शनि ग्रह है। सबसे छोटा ग्रह बुध, मरकरी जिसे कहते हैं अंग्रेजी में। सूर्य से सबसे निकट स्थित ग्रह है बुध है। पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ग्रह है शुक्र है। पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह जो है शुक्र है। सूर्य व पृथ्वी से दूर स्थित ग्रह है वरुण है। पृथ्वी के पड़ोसी ग्रह जो है कौन से हैं? शुक्र एवं मंगल है। सर्वाधिक चमकीला एवं गर्म ग्रह कौन सा है? शुक्र है। सर्वाधिक ठंडा ग्रह कौन सा है? वरुण, नेपच्यून। वरुण की खोज जॉन गैले द्वारा 1846 में की गई थी। सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह जो है बृहस्पति है। बानवे में जो है उपग्रह है 92।
बिना उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? बुध एवं शुक्र जो है बिना उपग्रह है, इसमें कोई उपग्रह नहीं है। लाल व हरा ग्रह कौन सा है? मंगल तथा वरुण। पीला तथा नीला ग्रह है बृहस्पति तथा पृथ्वी। पृथ्वी जो है नीला ग्रह है। लेटा हुआ ग्रह किसे कहते हैं? अरुण को, यूरेनस। सर्वाधिक गैसों से घिरा ग्रह कौन सा है? अरुण है। यूरेनस की खोज हर्शेल द्वारा सत्रह सौ इक्यासी में की गई थी। सबसे कम घनत्व वाला ग्रह है शनि है। पृथ्वी की बहन या सौंदर्य का देवता देवता शुक्र भोर या साँझ का तारा किसे कहा जाता है? वीनस शुक्र को कहा जाता है। सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? गैनीमेड। किसका है? बृहस्पति का है। सबसे छोटा उपग्रह डीमोस मंगल ग्रह का है। फोबोस एवं डिमोस उपग्रह है मंगल ग्रह के। शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है टाइटन। शनि का जो है सबसे बड़ा उपग्रह जो है टाइटन है। शनि ग्रहों में वलय छल्ला की संख्या कितनी है? सात होती है, छल्ला पाई जाती हैं। शनि के रिंग्स के खोजकर्ता कौन है? गैलीलियो, यानी कि छल्ला। सबसे तेज एवं सबसे धीमी गति से परिभ्रमण करने वाला ग्रह कौन सा है? क्रमशः है बृहस्पति तथा शुक्र है। सबसे कम समय में सूर्य की परिक्रमा करने वाला ग्रह जो है बुध है। अट्ठासी दिन में एक चक्कर पूरा कर लेता है। पृथ्वी की विपरीत दिशा पूर्व से पश्चिम में पश्चिम में कौन चक्कर लगाता है? कौन सा ग्रह है? शुक्र और अरुण जो है पूर्व से पश्चिम चक्कर लगाता है। पृथ्वी से सबसे निकट तारे का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचने में लगता है समय है चार दशमलव दो वर्ष लगते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट दिया है, सूर्य तथा चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी पर पहुंचने में लगा समय क्रमशः है आठ दशमलव तीन मिनट का समय लेता है, यानी कि पाँच सौ सेकेंड तथा एक दशमलव तीन सेकेंड। अगला प्रश्न जो है, भू स्थिर उपग्रहों की ऊंचाई कितनी है? छत्तीस हजार किलोमीटर, जो यहाँ से पृथ्वी से भे, भेजा जाते हैं उपग्रह। क्षुद्र ग्रह स्थित है मंगल बृहस्पति के बीच। सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह कौन सा है? सेरेस। खोज करता है पियासी। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन सा है? चंद्रमा है पृथ्वी का। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी स्थित है चंद्रमा पर। बौना ग्रह किसे कहते हैं? प्लूटो, यम, सेरेस, एरिस। प्लूटो खोज करता जो है 1930 में टॉम्बैक ने किया था। ग्रहों की श्रेणी से हटा 2006 में प्राग बैठक में।
तारों का मुख्य घटक क्या है? हाइड्रोजन व हीलियम। पृथ्वी का निकटतम तारा जो है सूर्य है। सूर्य का निकटतम तारा कौन सा? प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। सबसे चमकीला तारा कौन सा है? साइरस, डार्क स्टार जिसे कहते हैं। तारे का रंग सूचक होता है उसके ताप का। तारों का टिमटिमाना प्रकाश का अपवर्तन के कारण। ब्लैक होल सिद्धांत दिया एस चंद्रशेखर ने। एस चंद्र चंद्रशेखर को नोबेल पुरस्कार कब दिया गया? उन्नीस सौ तिरासी में। वह सीमा जिसके बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं कहलाता है चंद्रशेखर सीमा। इन्हीं के नाम से रखा गया है। चंद्रशेखर सीमा होती है एक दशमलव चार चार सूर्य द्रव्यमान। तारों की सुंदर आकृति तारामंडल कहलाता है। तारामंडलों की कुल संख्या है 89। सबसे बड़ा तारामंडल है सेंटारस, 94 तारे उसमें हैं। सबसे छोटा तारामंडल जो है हाइड्रा, 68 तारे हैं। ध्रुव तारा भाग है लघु सप्तर्षि का। दिशा निर्धारण में सहायक होता है ध्रुव तारा का। ध्रुव तारा सूचित करता है उत्तर दिशा को। ध्रुव तारा जो है उत्तर में ही दिखाई देता है। धूमकेतु धूल, बर्फ व गैस से निर्मित पिंड को से बना धूमकेतु होता है। 76 वर्षों में दिखाई देने वाला धूमकेतु पुच्छल तारा जिसे कहते हैं। हेली अंतिम बार 1986 में दिखा था। हेली क्या है? हेली धूमकेतु पुनः दिखाई पड़ेगा दो हज़ार बासठ में दिखाई देगा। आकार के अनुसार ग्रहों का क्रम जो है घटते क्रम में। बृहस्पति सबसे बड़ा है, तब शनि है, अरुण है, वरुण है, पृथ्वी, शुक्र, मंगल एवं बुध। पृथ्वी जो है पांचवें स्थान पर है। सूर्य से दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण तथा वरुण। उस हिसाब से पृथ्वी जो है तीसरे नंबर पर है सूर्य से दूरी के। सूर्य का केंद्रीय भाग है केंद्र या तो कोर कहते हैं। सूर्य के केंद्र का तापमान होता है पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस। सूर्य की सतह का तापमान छह हजार डिग्री सेल्सियस होता है। सूर्य की बाह्यतम परत है किरीट या कोरोना कहते हैं।
कोरोना उत्सर्जित करता है एक्स किरणें। सूर्य का दीप्तिमान सतह कहलाता है प्रकाश मंडल, फोटोस्फीयर कहते हैं। प्रकाश मंडल का ऊपरी भाग जो प्रकाशमान नहीं होता वर्णमंडल, क्रोमोस्फीयर कहते हैं। सूर्य का प्रमुख संघटक है हाइड्रोजन। सूर्य में सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन पाया जाता है 71 प्रतिशत। उसके बाद हीलियम 26.5 प्रतिशत तथा अन्य तत्व जो है टू पॉइंट फाइव प्रतिशत पाया जाता है। ऊर्जा की, सूर्य की ऊर्जा का स्रोत जो है नाभिकीय संलयन होता है उसमें। सूर्य का आकार जो है पृथ्वी से 109 गुना बड़ा है, पृथ्वी से 109 गुना बड़ा है। सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की औसत दूरी जो है एक सौ उनचास दशमलव पाँच नौ आठ गुणे एक सौ छः या एक सौ उनचास दशमलव छः मिलियन किलोमीटर है। सूर्य ग्रहण होता है जब सूर्य एवं पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है। जब सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाएगा तो यह सूर्य ग्रहण हो जाएगा। उसी के आधार पर चंद्र ग्रहण, चंद्र ग्रहण होता है जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाए। देखिए चंद्रमा के, सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाए तो चंद्र ग्रहण हो जाएगा। चंद्रमा जीवाश्म ग्रह कहते हैं। पृथ्वी की एक परिक्रमा 27 दिन 8 घंटा में पूरा करता है लगभग। अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखता है काला दिखता है, आकाश नीला दिखता है प्रकीर्णन के कारण।